Hello students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में हर्षवर्धन का प्रारंभिक जीवन तथा उसके द्वारा रचित ग्रंथों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, जो मैं जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें से एक आधा क्वेश्चन आपको पक्का मिलेगा, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो चले पढ़ते हैं हर्षवर्धन का प्रारंभिक जीवन तथा उसके द्वारा रचित ग्रंथ। हर्षवर्धन का प्रारंभिक जीवन। गुप्त साम्राज्य के विघटन के बाद उत्तर भारत में जिस राजनैतिक विकेंद्रीकरण के युग का आरंभ हुआ, हर्षवर्धन के राज्यारोहण के साथ ही उसकी समाप्ति हो गई। वर्धन वंश या पुष्यभूति वंश के सबसे पराक्रमी सम्राट हर्षवर्धन ने अपनी उपाधियों के द्वारा उत्तर भारत के विशाल भूभाग पर अधिकार स्थापित कर लिया। हर्षवर्धन प्राचीन भारत के प्रमुख सम्राट अशोक और समुद्रगुप्त के समान ही एक विस्तारवादी एवं शक्तिशाली एवं प्रतिभाशाली शासक था, जिसने इतिहास में अपने यश की पताका फहराई थी। तो सम्राट अशोक और समुद्रगुप्त के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। आप गुप्तकाल प्लेलिस्ट में जाके और इन सब के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हर्षवर्धन का जन्म पाँच सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था। हर्ष के प्रभाकरवर्धन का पुत्र था। हर्ष वह प्रभाकरवर्धन का पुत्र था। इसकी माता का नाम यशोमती था। हर्ष के दरबारी कवि बाणभट्ट ने अपने ग्रंथ हर्षचरित के चौथे उच्छ्वास में हर्ष के बचपन की घटनाओं का वर्णन किया है। बाणभट्ट के अनुसार यशोमती के गर्भ तथा हृदय में एक साथ ही हर्ष का उदय उसी प्रकार हुआ जिस प्रकार देवी के गर्भ में चक्रपाणि का। ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष द्वादशी को हर्ष का जन्म हुआ था। राज ज्योतिषी तारक के अनुसार ऐसा शुभ योग चक्रवर्ती सम्राट के ही जन्म के अवसर पर होता है। हर्ष का बचपन उसके ममेरे भाई भण्डि तथा मालवराज महासेन गुप्त के दो पुत्रों कुमारगुप्त एवं माधवगुप्त के साथ व्यतीत हुआ। उसे राजकुमारों के अनुरूप शिक्षा दीक्षा दी गई। वह विविध शस्त्रों को चलाने में भी कुशल हो गया था। बाणभट्ट की दूसरी कृति कादम्बरी है, जिसमें उस समय के विद्यार्थियों को व्याकरण, न्याय, रामायण, महाभारत, राजनीति, पुराण आदि की शिक्षा दी जाती थी, जो हर्ष को भी दी गई है। राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद 606 ईस्वी में थानेश्वर के सिंहासन पर हर्ष को बिठाया गया। उस समय हर्ष का सेनापति सिंहनाद था। तो कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि भाई जब हर्ष का सिंहासन जब सिंहासनारोहण हुआ तो उस समय सेनापति कौन था? वह था सिंहनाद। जब हर्ष का राज्यारोहण हुआ उस समय उसके सामने कई समस्याएं थी जिनका निवारण उसको करना था।
जिनका विवरण निम्नलिखित है। गौड़ नरेश शशांक को मारकर अपने भाई राज्यवर्धन की मृत्यु का बदला लेना, अपनी बहन राज्यश्री को कन्नौज के कारागार से मुक्त कराना, उन सभी राजाओं एवं सामंतों को दंड देना जिन्होंने समय का लाभ उठाते हुए अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी थी। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हर्ष ने अल्पायु में ही थानेश्वर के शासन की बागडोर संभाली तथा अपने शत्रुओं को भी मुंह तोड़ जवाब दिया। वहीं उत्तर भारत के विशाल भूभाग को अपने साम्राज्य के अंतर्गत संगठित कर लिया। अब देखिए हर्षवर्धन की रचनाएं। तो इत्सिंग बताता है कि बुद्ध के पिछले जन्मों से संबंधित 500 कविताएं राजा हर्ष को अर्पित की गई और वे जातकमाला के नाम से प्रसिद्ध हुई। इत्सिंग बताता है कि बोधिस बोधिसत्व जीमूत वाहन की कथा को हर्ष ने कविताबद्ध किया। जयदेव ने अपनी कृति गीत गोविन्दम में कहा है कि कालिदास और भास की भांति हर्ष भी है वो क्या था, एक महाकवि था। हर्ष को संस्कृत के तीन नाटक ग्रंथों का रचयिता माना जाता है। वो तीन ग्रंथ इस प्रकार से देखिएगा, प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद। ठीक है, तो हर्ष के तीन जो नाटक हैं, नाटक ग्रंथ हैं, वो कौन कौन से हैं? प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद। तथा ये कौन सी भाषा में लिखे गए हैं? संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने हर्ष के जीवन के बारे में और उसके द्वारा रचित रचनाओं के बारे में जानकारी प्राप्त की और इसी प्रकार से हम आपको आगे और भी जानकारी प्रदान करेंगे, आपको और भी आगे अच्छे से अच्छे वीडियो दिखाएंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age पे।